Hello guys, welcome to back my YouTube channel PHARMA KNOW. मैं हूं आपका फार्मासिस्ट अंकुश। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करूंगा unical d 500 tablets के बारे में। मैं इसके डिटेल में जानकारी दूंगा, इसके कंपोजिशन, इसके प्राइस, इसके uses, side effect and contraindication के बारे में। तो चलो शुरू करते हैं। दोस्तों, आपने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो और उस बेल आइकन पर क्लिक कर दो, मेरे नए वीडियोज़ की आपको जानकारी मिल जाएंगी। तो चलो शुरू करते हैं। बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। इसमें मेन टू कंपोजिशन रहते हैं। इसमें calcium carbonate and vitamin D three रहते हैं। तो इसमें calcium कार्बोनेट रहता है बारह सौ पचास M G and vitamin D three रहता है two hundred fifty international unit. तो इसको मैन्युफैक्चर कर रही है यूनिक्योर फार्मास्यूटिकल कंपनी और इसके एक स्ट्रिप में टेन टैबलेट्स आती है और किसी ये किसी भी मेडिकल शॉप में इजीली अवेलेबल रहती है। तो चलो बात करते हैं इसके यूजेस, फायदे के बारे में। ये यूज़ होता है अगर विटामिन डी एंड calcium की डिफिशियंसी हो गई हो तो उस कंडीशन में बहुत ही यूज़ होता है। अगर अपने बॉडी की बॉडी में से विटामिन डी और calcium की मात्रा कम हो गई हो तो उस कंडीशन में ये बहुत ही असरदार होता है। जो बुज़ुर्ग लोग रहते हैं उनका calcium लेवल कम हो जाता है चालीस साल पचास साल के बाद, तो उस उस कंडीशन में उन उनके लिए ये टैबलेट बहुत ही यूज़ होती यूज़फुल है। और यूज़ होता है ऑस्टियोपोरोसिस। ऑस्टियोपोरोसिस एक बोन डिसीज है, हड्डी का रोग है, उसमें चांसेस होते हैं बोन फ्रैक्चर होने के, तो उस कंडीशन में भी ये बहुत यूज़ होता है। दोस्तों, अगर आपको विटामिन डी थ्री सनलाइट में से भी मिलता है, बट ये विटामिन डी की अपने बॉडी से बहुत ही मात्रा कम हो गई हो तो उस कंडीशन में ये डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। तो चलो बात करते हैं इसके डोजेस के बारे में। आप इसे दिन में एक टैबलेट ले सकते हो खाना खाने के बाद, बट आप, आप इसका डोज अपने फिजिशियन और डॉक्टर से डिसाइड करें। तो चलो बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। आपको इसका साइड इफेक्ट क्या-क्या हो सकता है। मीन्स इसके साइड, साइड इफेक्ट है स्टमक पेन, नोजिया, वोमिटिंग, उल्टी होना, कॉन्स्टिपेशन, कब्ज, ऐसे प्रॉब्लम आ सकते हैं। तो बात करते हैं कॉन्ट्राइंडिकेशन के बारे में। मीन्स ये टैबलेट किस कंडीशन में लेना नहीं है। अगर किसी को kidney problem, kidney stone, liver का प्रॉब्लम हुए, हुए, हुआ है और प्रॉब्लम है तो उस कंडीशन में इसे लेना नहीं है। ये टैबलेट बच्चों के, बच्चों के लिए, बच्चों को देना नहीं है। बारह साल के नीचे के बच्चों को ये टैबलेट अवॉइड करें। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.